दोस्तों, जल्दी से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को दबा दीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में इस वीडियो को शेयर कर देना।
नमस्कार दोस्तों, ज्ञान की बात में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, वैसे तो आपने कद्दू की सब्ज़ी बहुत खाई होगी, लेकिन क्या आपको पता है अगर आप इसका जूस पीने लग जाओगे तो कितने सारे फ़ायदे हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि कद्दू का जूस पीने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो। दोस्तों, कद्दू का जूस विटामिन डी का बहुत ही बढ़िया स्रोत है, यानी कि आप बिना धूप में जाए कद्दू का जूस पीकर विटामिन डी की कमी को पूरा कर सकते हैं। अभी आपने देखा होगा कि ऐसी बहुत सारी महिलाएँ हैं जो धूप में जाने से डरती हैं, वो धूप में नहीं निकलती हैं, इसी कारण उनके शरीर में विटामिन डी की कमी हो जाती है। अगर ऐसी महिलाएँ कद्दू का जूस पीना शुरू कर देंगी तो उनके विटामिन डी की कमी पूरी हो जाएगी, वो भी बिना धूप में जाए। कद्दू के जूस में vitamin B one, B two, B six, vitamin C, vitamin E, beta carotene भरपूर मात्रा में होते हैं। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन भी कद्दू के जूस में पाए जाते हैं। अगर आप हर दिन कम से कम आधा कप भी कद्दू का जूस पी लेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे। कद्दू का जूस लीवर और किडनी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। जो लोग शराब पीते हैं या फिर जिनको पथरी की समस्या रहती है, उनको कद्दू का जूस दिन में तीन बार कम से कम पीना चाहिए, आधे कप की मात्रा में। दोस्तों, कद्दू के जूस में धमनियों को साफ़ रखने के गुण होते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और जो लोग कद्दू का जूस पीते हैं उनको दिल का दौरा पड़ने का खतरा बहुत ही कम होता है। दोस्तों, कद्दू के जूस में ऐसे गुण होते हैं जो आपके पाचन तंत्र को मजबूत कर देते हैं और आपके कब्ज़ की शिकायत को दूर रखते हैं। कद्दू के जूस में एक ख़ास किस्म का गुण होता है। अगर आप आधे कप कद्दू के जूस में एक चम्मच शहद मिलाकर पीना शुरू कर देंगे तो ये आपके दिमाग को शांति देगा, आपके स्ट्रेस को दूर कर देगा और जिनको नींद नहीं आने की बीमारी है उनकी ये बीमारी ठीक हो जाएगी और नींद बहुत ही अच्छे से आने लगेगी। दोस्तों, कद्दू का जूस हाई ब्लड प्रेशर के खतरे को कम करता है। इसमें पैक्टिन नाम का एक तत्व होता है जिसमें कोलेस्ट्रॉल को कम करने के गुण होते हैं। अगर शरीर का तापमान बढ़ जाए तो आपको बस क्या करना है, आधे कप कद्दू के जूस में एक चम्मच शहद मिलाकर पी लेना है। ऐसा करने से शरीर को ठंडक मिलती है और शरीर का तापमान भी कंट्रोल में रहता है।
दोस्तों, अगर कद्दू का जूस गर्भवती महिलाओं को पिलाया जाए तो उनको जो मॉर्निंग सिकनेस होती है उसकी समस्या दूर हो जाएगी। दोस्तों, कद्दू के जूस में विटामिन सी और कई सारे मिनरल्स पाए जाते हैं जो हमारे शरीर की इम्यूनिटी पावर को बढ़ाती है, जिसके कारण हमारा शरीर बहुत सारी बीमारियों से बचा रहता है। दोस्तों, कद्दू के जूस में बालों को फिर से उगाने के गुण होते हैं। इसमें विटामिन ए की मात्रा काफ़ी होती है, सिर की त्वचा को बहुत फ़ायदा पहुंचाती है। इसके अलावा इसमें पोटेशियम भी पाया जाता है, जिससे कि नए बाल भी उग जाते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।